हमारे देश की संसद में की गतिविधियों की बड़ी आलोचना हो रही है। वेंकैया जी के सामने कई सारे सुझाव होंगे, विचार होंगे, लेकिन हम लोगों का एक दायित्व तो बनता है, जब 30 साल के बाद पूर्ण बहुमत से हम आए हैं, तब हम सब मिलकर के संसद की गरिमा को कैसे ऊपर उठाएं, ये बहुत देश के लोकतंत्र के लिए आवश्यक है। संसद की सुप्रीमेसी इतना नहीं, वो तो कानूनन व्यवस्था, संवैधानिक व्यवस्था है, लेकिन उसकी गरिमा कैसे ऊपर उठे, और उसमें भी अपर हाउस सच्चे अर्थ में संविधान सभा में जो चर्चाएं हुई है, अपर हाउस की जो कल्पना हुई है, लेटर एंड स्पिरिट में वो अपर हाउस कैसा हो हमारे देश का, वहां की चर्चा का स्तर क्या हो, वहां के लोगों का व्यवहार क्या हो, सवा सौ करोड़ देशवासियों को ये अपर हाउस किस प्रकार से गाइड करे। संकट के समय देश को निकालने के लिए सबसे पहले राजनीतिक मतभेदों से ऊपर उठ करके देश का मार्गदर्शन करने का काम करने की कोई एक उत्तम जगह है तो हमारा अपर हाउस है। ये गरिमा फिर से पुनः प्रस्थापित कैसे हो, ये हम सबके सामने जिम्मेवारी भी है, चुनौती भी है। हमारा सद्भाग्य है कि वेंकैया जी जैसा नेतृत्व हमें वहां मिलने वाला है, और अगर हम सचमुच में मीटिंग ऑफ द माइंड के साथ, क्लियर विजन के साथ, कमिटमेंट के साथ इस काम को करना है, ये तय कर लें, आप देश को कितना बड़ा एक ऐसी इंस्टीट्यूशन जिससे कभी-कभी राजनीति के प्रति, राजनेताओं के प्रति एक निराशा का जो दौर पड़ता है कभी-कभी देश में, जो देश का बहुत नुकसान करता है, उसमें से देश को बाहर निकालने की एक जगह है ये। और इसलिए मैं एजेंडा सेट नहीं कर रहा हूं कि वेंकैया जी को क्या करना है, लेकिन मैं देख रहा हूं कि दायित्व तो बहुत बड़ा है। लेकिन ये सफलता तब संभव होती है कि जिस प्रकार से हम कल बैलेट पेपर में एक खड़ी लाइन करेंगे, हम उसी मिजाज से उनके साथ पांच साल खड़े रहेंगे तो ये संभव होगा।
यानी कल होने वाली लकीर वो सिर्फ कागजी लकीर नहीं है, कल होने वाली लकीर हमारे भीतर का एक संकल्प होगा कि हम वेंकैया के साथ ऐसे ही डट करके खड़े रहेंगे जैसे कि कल मतपत्र के अंदर लकीर करेंगे।